नमस्कार दोस्तों, Apical Agri Academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम एग्रीकल्चर के क्वेश्चन की एक सीरीज़ लेकर के आए हैं और यहाँ पर एग्रीकल्चर में होने वाली तमाम प्रकार की जो हमारी परीक्षाएं हैं उनमें कुछ बहुत बेसिक फंडामेंटल और कुछ अच्छे एडवांस लेवल के जो क्वेश्चन हैं वो किस प्रकार से पूछे जाते हैं और एक क्वेश्चन के बेसिस पे नए क्वेश्चन कितने प्रकार से बन सकते हैं उसकी हम प्रैक्टिस करने वाले हैं यहाँ पर। और जो लोग राजस्थान में Agriculture Supervisor की तैयारी कर रहे हैं या फिर यूपी में PGT और टीजीटी के लिए जो तैयारी कर रहे हैं या फिर IBPS AFO की तैयारी कर रहे हैं या फिर हम कह सकते हैं कि एमएससी एंट्रेंस के लिए जो लोग तैयारी कर रहे हैं या फिर वे छात्र जो PAT, CPAT, BHU की तैयारी कर रहे हैं या एग्रीकल्चर में बेसिक टू एडवांस लेवल के लिए जो भी छात्र जुड़े हुए हैं सभी के लिए यहाँ पर जो क्वेश्चन की जो श्रृंखला है बड़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। और यहाँ पर हमारा यह प्रयास रहेगा कि इस प्रकार के जो क्वेश्चन की जो सीरीज़ है वो हम लोग लगातार आपको उपलब्ध कराते रहे ताकि आप लोग अपने नॉलेज को इम्प्रूव करते रहें। और इसके पहले कि हम लोग क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट करें, आज के क्वेश्चन के ऊपर हम लोग डिस्कस करना स्टार्ट करें, उसके पहले मैं बता दूं जो छात्र AFO की तैयारी करना चाह रहे हैं या फिर RAEO SADO के लिए तैयारी करना चाह रहे हैं, एमएससी एंट्रेंस की तैयारी करना चाह रहे हैं, हम लोग अभी एक फ्रेश न्यू बैच स्टार्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पर लाइव क्लासेस के माध्यम से, रिकॉर्डेड लेक्चर के माध्यम से और प्रिंटेड जो नोट्स है वो आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे और साथ में ही क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी आपको करवाई जाएगी। तो जो भी फ्रेशर स्टूडेंट हमारी फ्रेश बैच को अगर ज्वाइन करना चाहते हैं, चाहे वो AFO के लिए हो, ADA के लिए हो या फिर RAEO के लिए, या फिर जो लोग अपने बेसिक लेवल को इम्प्रूव करना चाहते हैं वो हमारी फ्रेश बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। और आइए दोस्तों, आज हम स्टार्ट करते हैं कि हम लोगों ने यहाँ पर जो क्वेश्चन तैयार किए हैं वो किस प्रकार से आपकी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। और जैसा कि पिछले क्वेश्चन की जो श्रृंखला थी हमारी, उसमें आपका जो रिस्पॉन्स मिला था वो काफ़ी अच्छा था और बहुत सारे बच्चों को कहना था कि सर उसको वापस से आप कंटिन्यू करिए। लॉकडाउन की वजह से कहीं ना कहीं सभी लोग डिस्टर्ब हो गए थे, हम भी डिस्टर्ब हो गए थे, लेकिन अब वापस से जब स्थितियाँ सामान्य हो गई है तो हम लोग ये श्रृंखला लेकर के आए हैं। और यदि आपका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिलता है, आप लोगों को ये श्रृंखला अगर पसंद आती है तो इसको हम लोग कंटिन्यू भी करेंगे। और हमारा ये प्रयास रहेगा कि आपको अलग अलग प्रकार के जो डिपार्टमेंट है हमारे सभी डिपार्टमेंट के जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर शामिल किए जाए ताकि आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो सके। आइए दोस्तों, हम बात करें आज के पहले क्वेश्चन की। तो देखिए यहाँ पर ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें अगर देखा जाए तो क्वेश्चन दिया है cotton pink cotton pink bollworm, यानी कपास का जो गुलाबी सुंडी होती है, cotton pink bollworm, bollworm जो इंसेक्ट होता है वो कपास में लगता है, तो वो कौन से ऑर्डर यानी कौन से गण को बिलोंग करता है, कपास की लाल सुरही। अब देखिए एग्रीकल्चर की एग्जाम में एक बहुत बड़ी समस्या ये है हिंदी जो है वो बहुत ही अलग प्रकार से आती है और यहाँ पर चूंकि गूगल की जो हिंदी है, गूगल ट्रांसलेट जो हिंदी करता है उसके हिसाब से क्वेश्चन को हम लोग जब पढ़ेंगे तो कई बार हिंदी समझ में नहीं आती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जितने भी छात्र एग्रीकल्चर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप एग्जाम देते हैं, आपसे निवेदन है कि आप लोग कोशिश करें कि इंग्लिश वर्जन जो है उसको पढ़ाएं और उसी के हिसाब से अपना आंसर सेलेक्ट करें। तो यहाँ पर कपास का जो पिंक बॉलवर्म है उसका ऑर्डर पूछा हुआ है। साथियों, बॉलवर्म जितने भी प्रकार के हैं सभी के सभी बॉलवर्म लेपिडोप्टेरा ऑर्डर, लेपिडोप्टेरा गण को बिलोंग करते हैं। तो यहाँ हमारा आंसर आएगा लेपिडोप्टेरा। और मैं आपको बता दूं, कपास के अंदर चाहे हम बॉलवर्म की बात करें, पिंक बॉलवर्म, अमेरिकन बॉलवर्म या फिर स्पॉटेड बॉलवर्म की हम बात करें, या फिर चने के अंदर जो कट वर्म लगता है या जो पोड बोरर लगता है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि बॉलवर्म या कट वर्म या पोड बोरर, इस प्रकार के जितने भी इंसेक्ट हैं वो सभी लेपिडोप्टेरा ऑर्डर को बिलोंग करते हैं। और यहाँ पर आपकी एग्जाम में एक क्वेश्चन ये भी आया हुआ है कि जो बॉल वर्म होते हैं वो किस प्रकार के पेस्ट होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि जो बॉल वर्म हैं वो लेपिडोप्टेरियन पेस्ट कहलाते हैं, क्योंकि ये लेपिडोप्टेरा गण यानी कि लेपिडोप्टेरा ऑर्डर को बिलोंग करते हैं, तो इनको हम लोग लेपिडोप्टेरियन पेस्ट कहेंगे। और वैसे भी पेस्ट के हिसाब से अगर देखा जाए तो किसी भी प्रकार का जीव, any kind of organism which is harmful for the crops, ऐसा कोई सा भी जीव जो फसलों के लिए नुकसानदायक होता है उसको हम लोग पेस्ट कहते हैं। यहाँ पर बॉलवर्म जो है वो कपास के लिए नुकसानदायक है और चूंकि वो लेपिडोप्टेरा गण को बिलोंग करता है तो यहाँ पर हम बोलेंगे कि जो बॉलवर्म होता है वो लेपिडोप्टेरियन पेस्ट कहलाता है। जिस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर आप फर्स्ट वाले ऑप्शन को देखें, कोलियोप्टेरा, जितने भी बीटल हैं, भृंग, विविल जो है, घुन जो है, ग्रब जो है, जैसे कि हम बात करें मूंगफली में लगता है व्हाइट ग्रब, है ना, सोयाबीन की हम बात करें तो गर्डल बीटल वहां पर लगता है, गेहूं के अंदर खपरा बीटल लगता है। तो जिसके नाम में बीटल यानी कि भृंग आ रहा है, विविल यानी कि घुन आ रहा है या ग्रब शब्द का इस्तेमाल करते हैं, वो सब कोलियोप्टेरा को बिलोंग करते हैं। तो ये सब के सब क्या कहलाएंगे, कोलियोप्टेरियन पेस्ट। तो इस प्रकार से अब अगर हमें ये पता है कि कौन से ऑर्डर में कौन सा इंसेक्ट आता है तो हम उसके हिसाब से उसको उस ऑर्डर का पेस्ट कह सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सिंक्रोनस मैच्योरिटी। सिंक्रोनस मैच्योरिटी जो है ये किसमें डिजायरेबल है और इसका हिंदी में मतलब होता है तुल्यकालिक परिपक्वता अधिकतम अपेक्षित है। तुल्यकालिक परिपक्वता का मतलब ये होता है कि फसल के अंदर सारी फलियां एक साथ अगर पक जाएगी, सभी की हार्वेस्टिंग हम एक साथ कर पाएंगे। और यहाँ पर ऑप्शन की हम बात करें बार्ले यानी कि जो मेज यानी मक्का, ग्रीन ग्राम यानी कि मूंग और व्हीट यानी कि गेहूं। तो उसमें अगर देखा जाए दोस्तों तो जो ग्रीन ग्राम है यानी जो मूंग है उसकी हार्वेस्टिंग की एक बहुत बड़ी समस्या है कि उसमें जो फलियां होती है, जो पोड होती है, वो सब की सब एक साथ मैच्योर नहीं होती, उनकी मैच्योरिटी आगे पीछे होती है। तो यहाँ पर जो लोग मूंग और उड़द की खेती करते हैं, ग्रीन ग्राम और ब्लैक ग्राम लगाते हैं, उनके साथ एक समस्या है कि सारी फलियाँ जो है पौधे के ऊपर जितनी भी फलियाँ लगी हुई है वो एक साथ मैच्योर नहीं होती, तो उनको अलग अलग टाइम पे हार्वेस्ट करना पड़ता है। तो हार्वेस्टिंग की जो कास्ट है यानी कि तुड़ाई की जो लागत है वो वहाँ पर बढ़ जाती है। तो यहाँ पर हम चाहते हैं कि अगर इस प्रकार की वैरायटी अवेलेबल हो जाए मूंग और उड़द में कि सारी फलियां एक साथ पक जाए तो हमें हार्वेस्टिंग करने में सुविधा रहेगी और जो लागत है वो हमारी कम लगेगी। तो हम चाहते हैं कि यहाँ ग्रीन ग्राम जो है उसमें सिंक्रोनस मैच्योरिटी की आवश्यकता सबसे ज़्यादा होती है। नेक्स्ट हम बात करें, अगला क्वेश्चन है हमारा साल्टेशन प्रोसेस रिलेटेड टू। देखिए साल्टेशन की जो प्रक्रिया है जिसको हिंदी में उच्छलन कहते हैं, ये उच्छलन की प्रक्रिया किससे संबंधित है? साथियों साल्टेशन यहाँ पर हम बात करें तो ये विंड इरोजन, हवा के द्वारा होने वाले मिट्टी के कटाव से संबंधित है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो मिट्टी के जो कण होते हैं वो वायु के दबाव की वजह से जब हवा में उछल जाते हैं और वापस टेनिस की बॉल की तरह जमीन के ऊपर गिरते हैं, फिर हवा में उछलते हैं, फिर जमीन पर गिरते हैं, इस प्रकार से जब मिट्टी के कणों का कटाव होता है वायु के द्वारा तो उसको हम लोग कहते हैं साल्टेशन और इसको उच्छलन हिंदी में कहा जाता है। तो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा, देखिए ऑप्शन है geological erosion, simple erosion, water erosion और विंड इरोजन। तो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा कि ये विंड इरोजन, वायु के द्वारा होने वाला कटाव यहाँ पर साल्टेशन कहलाता है। ठीक है साथियों, अगले क्वेश्चन की ओर अगर हम बढ़े तो अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, L E R, L E R is related with, यानी कि एल ई आर का संबंध किससे है? सबसे पहले हम बात करेंगे एल ई आर का फुल फॉर्म क्या होता है, लैंड इक्विवेलेंट रेशो। और लैंड इक्विवेलेंट रेशो या भूमि तुल्य अनुपात जिसको हम कहते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एल ई आर की आवश्यकता हमेशा कब लगती है? मिक्स्ड क्रॉपिंग, यानी कि जब मिश्रित फसल लगाते हैं। मिक्स्ड क्रॉप का मतलब ये होता है कि एक खेत में एक साथ हम एक से अधिक फसल लगाते हैं। दो फसलों को जब एक साथ लगाया जाता है, जैसे कि हम गन्ने के खेत में अगर आलू की खेती कर रहे हैं, है ना, तो गन्ना प्लस आलू यदि हम लोगों ने लगाया है तो वहां पर उसका एल ई आर निकाला जाता है। तो आपकी एग्जाम का बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, एल ई आर का संबंध काई से हम बोलेंगे मिश्रित फसल से, मिक्स्ड क्रॉप से है। और यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखना है कि एल ई आर की जो वैल्यू होती है, ये एल ई आर की वैल्यू अगर एक से ज़्यादा है, मोर देन वन, एक से अगर ज़्यादा है तो ही मिश्रित सस्यन में हमें लाभ होता है, है ना। एल ई आर की वैल्यू अगर एक से ज़्यादा है तो हमने जो मिक्स्ड क्रॉपिंग की है वो हमारे लिए बेनिफिशियल है, लाभदायक है। अगर एल ई आर का मान एक से कम आता है it means ये हमारे लिए किसी भी प्रकार से लाभदायक नहीं है। तो आपकी एग्जाम का बड़ा अच्छा क्वेश्चन आ सकता है कि जो एल ई आर होता है, लैंड इक्विवेलेंट रेशो, ये हम लोग कब इस्तेमाल करते हैं? तो जब मिक्स्ड क्रॉपिंग की जाती है तब इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। और इसकी वैल्यू अगर हम बात करें कि एक से अगर ज़्यादा आ रही है, मोर देन वन, तो ही ये हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जियामेज इवर्टा is called. मक्का की एक प्रजाति है जियामेज इवर्टा, ये किस प्रकार की मक्का को हम लोग कहते हैं? ऑप्शन में है dent corn, pop corn, soft corn और स्वीट कॉर्न। देखिए दोस्तों, मक्का की जो अलग अलग प्रजातियां हैं उनकी हम बात करें तो यहाँ पर डेंट कॉर्न की हम बात करें तो जो डेंट कॉर्न है ये कौन सी मक्का है? अमेरिकन मक्का है। और ये इसका अगर बोटनिकल नेम हम बात करें तो जियामेज इंडेन टाटा है ना, ये अमेरिकन मक्का की हम बात करें। पॉपकॉर्न की हम बात करें तो जो जियामेज एवर्टा है ये पॉपकॉर्न का ही बोटनिकल नेम है। तो यहाँ हमारा आंसर आ जाएगा कि जो पॉपकॉर्न है उसको जियामेज एवर्टा कहते हैं। सॉफ्ट कॉर्न की हम बात करें, स्वीट कॉर्न की हम बात करें तो इस प्रकार से मक्का की जितनी भी अलग अलग प्रजातियां होती है इसमें से एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है। जैसे कि मक्का के बारे में कहा गया है कि मक्का को अमेरिका की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है, maize is the backbone of the America. तो यहाँ पर अमेरिका में किस प्रकार की मक्का लगाई जाती है, तो आपको ध्यान रखना है कि जो डेंट कॉर्न है ये अमेरिका में सबसे अधिक लगाई जाती है। और इंडियन मेज, भारत में किस प्रकार की मक्का की खेती होती है, ये क्वेश्चन भी कई बार आपकी एग्जाम में आता है। तो भारत के अंदर फ्लिंट कॉर्न जो होता है, जियामेज इंडुराटा, जो इंडुराटा है वो भारत में सबसे अधिक लगाई जाती है। तो यहाँ पर कोशिश करिएगा आपकी मक्का की जितनी भी प्रजातियां हैं इनके बोटनिकल नेम हमारे को याद होना चाहिए। चलिए आगे हम बात करें, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और यहाँ पर हमारा नेक्स्ट वाला यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो क्या है। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन है how much seed is required for ten square metre area if the seed rate is hundred K G per hectare. क्या कहा है, यदि 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से अगर बीज दर है तो 10 वर्ग मीटर के क्षेत्रफल के लिए कितने बीज की आवश्यकता होगी। आपको पता है कि हम लोग जब एरिया को मेजर करते हैं और यहाँ पर हेक्टेयर की जब बात करते हैं तो एक हेक्टेयर में दस हजार वर्ग मीटर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक हेक्टेयर में कितना बीज लग रहा है, 100 किलोग्राम, यानी कि दस हजार वर्ग मीटर में 100 किलोग्राम बीज लग रहा है तो 10 वर्ग मीटर के लिए कितने बीज की आवश्यकता होगी? ऑप्शन में यहाँ पर 10 ग्राम, 100 ग्राम, 1 किलोग्राम और 10 किलोग्राम। अब साथियों यहाँ पर मैं तो खैर चाहता हूँ कि आप इस प्रकार के क्वेश्चन को सोल्व करें और अपना आंसर जो है वो आपको निकालना है, लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही बेसिक बात अगर मैं आपको बताऊँ कि इस प्रकार के क्वेश्चन को किस प्रकार से हल किया जाए। देखिए एग्जाम के हिसाब से अगर देखें, कम समय में यदि हमें आंसर चाहिए तो हम क्या करेंगे, दस हजार वर्ग मीटर, इसके लिए हमारे पास में बीज की आवश्यकता कितनी है, 100 किलोग्राम है। ठीक है दोस्तों, अब यदि हम बात करें कि दस हजार के लिए हमारे बीज की आवश्यकता वो 100 किलोग्राम है, 1000 अगर हमारा क्षेत्रफल होता 1000 वर्ग मीटर, तो हम क्या करते हैं, बीज की आवश्यकता भी हमारी 10 गुना, चूंकि एरिया हमारा 10 गुना कम हो गया है तो बीज की आवश्यकता भी कितनी हो जाएगी, 10 गुना कम हो जाएगी। तो 100 किलोग्राम की बजाय 10 किलोग्राम हमारे को बीज की आवश्यकता होगी। अब यहाँ पर यदि हमारा क्षेत्रफल हो जाता 100 वर्ग मीटर, तो यहाँ पर हमें बीज की आवश्यकता कितनी होती, 1 किलोग्राम, यानी कि 10 गुना और कम हो जाती। अब यहाँ पर हमारा जो एरिया है वो 10 वर्ग मीटर है, 10 वर्ग मीटर है, इसका मतलब है कि 10 गुना और कम हो गया है, तो यहाँ पर 1 किलोग्राम यानी कि 1000 ग्राम की हम बात करें, अब उसमें भी हम दसवां हिस्सा करेंगे, यानी कि 100 ग्राम बीज की आवश्यकता होगी। एक तरीका तो ये होता है, इसके माध्यम से आप अपना सही आंसर निकाल सकते हैं। दूसरा तरीका ये होता है कि हम लोग अगर हम इसको फार्मूले के हिसाब से निकालना चाहें तो भी हमारा आंसर निकल जाता है। और फार्मूले के हिसाब से हमारा आंसर कैसे निकलेगा, देखिए मैं आपको बताता हूँ कैसे निकाल सकते हैं हम लोग। हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कि टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर, इसके लिए हमारे पास में सीड की जो रिक्वायरमेंट है वो कितनी है, हंड्रेड के जी। इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो दस हजार वर्ग मीटर के लिए सौ किलोग्राम बीज की आवश्यकता है। तो एक वर्ग मीटर की हम बात करें तो 100 किलोग्राम के बटे में ये दस हजार वर्ग मीटर आ जाएगा। अब लेकिन हमारे पास में एक वर्ग मीटर नहीं, हमारे पास में जगह कितनी है, दस वर्ग मीटर है ना। तो इसके हिसाब से हम अगर बात करें तो 100 बटे दस हजार और ये दस। ठीक है दोस्तों, तीन जीरो से ये हमारे तीन जीरो चले जाएंगे, एक बटे दस, एक बटे दस किलो। अब एक बटे दस किलो का मतलब कितना होता है, सौ ग्राम बीज की आवश्यकता हमारे को यहाँ पर होगी। एक किलोग्राम का दसवां हिस्सा, एक किलोग्राम का दसवां हिस्सा यानी सौ ग्राम बीज की आवश्यकता हमारे को होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हम किसी प्रकार से निकाल सकते हैं। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि एक हेक्टेयर में, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि एक हेक्टेयर में कितने वर्ग मीटर होते हैं, दस हजार वर्ग मीटर होते हैं। उसके हिसाब से हम लोग आंसर यहाँ पर निकाल सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which of the following is a pseudo cereal. Pseudo cereal यानी कि इसमें से किसको झूठा अनाज कहा जाता है। झूठा अनाज किसे कहेंगे? झूठे के लिए एक और टर्म आता है यहां पर, कूट अनाज, मिथ्या अनाज किसको हम लोग कहते हैं। यहां पर एक durum wheat, vulgare wheat, buckwheat और ब्रेड व्हीट। यहां पर ये स्पेलिंग थोड़ा सा करेक्ट करने की आवश्यकता है, B R E A D, bread wheat. देखिए दोस्तों, ड्यूरम गेहूं, वल्गेयर और ब्रेड व्हीट, ये तो एक्चुअल में गेहूं की अलग अलग प्रजातियां हैं। हम लोगों ने गेहूं के बारे में पढ़ा होगा, हेक्साप्लोइड जो व्हीट होता है उसकी हम बात करें ट्रिटिकम एस्टिवम, ट्रिटिकम वल्गेयर, टेट्राप्लोइड जो होता है उसकी हम बात करें ट्रिटिकम ड्यूरम, है ना। तो यहाँ पर जो बक व्हीट है ये एक्चुअल में देखा जाए तो ये किसी भी प्रकार की गेहूं की कोई प्रजाति नहीं है और बक व्हीट को हम लोग झूठा अनाज कहते हैं। तो यहाँ हमारा आंसर आएगा कि जो बक व्हीट है वो वास्तविक में कोई अनाज नहीं है, ये एक प्रकार की वेजिटेबल यानी कि सब्जी है जिसका वानस्पतिक नाम फेगोपाइरम एस्कुलेंटम होता है। और वानस्पतिक नाम के बाद इसकी परिवार की हम बात करें कि कौन सी फैमिली में आता है झूठा अनाज, तो ये पोलीगोनेसी परिवार में आता है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो बक व्हीट होता है ये कोई वास्तविक अनाज नहीं होता, इसको झूठा अनाज कहते हैं। फेगोपाइरम एस्कुलेंटम इसका वानस्पतिक नाम है और पोलीगोनेसी परिवार में ये आता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट हम बात करें अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर आठ। देखिए आठवां क्वेश्चन है हमारा गोल्डन राइस। गोल्डन राइस यानी कि सुनहरे धान की बात की, was design to produce blanks a precursor of vitamin A, यानी कि जो सुनहरा धान है ये किस प्रकार के विटामिन ए के अग्रदूत के उत्पादन के लिए नामांकित किया गया है। देखिए दोस्तों, हम बात करें गोल्डन राइस, इसको महाधान भी कहा जाता है। गोल्डन राइस, सुनहरा चावल, सुनहरा धान, इसको महाधान भी कहते हैं। और ये बीटा कैरोटीन का उत्पादन करता है और बीटा कैरोटीन जो होता है ये विटामिन ए का प्रिकर्सर यानी कि अग्रदूत कहलाता है। तो सुनहरा धान, गोल्डन राइस जो होता है ये विटामिन ए का अच्छा स्रोत माना गया है और ये बीटा कैरोटीन का उत्पादन करता है, जिसकी वजह से इसमें विटामिन ए की मात्रा बढ़ जाती है। और साथियों आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि इंगो पोट्रिकस साइंटिस्ट का नाम यदि पूछा जाए कि कौन से वैज्ञानिक ने सुनहरा धान या गोल्डन राइस जो है उसको डेवलप किया है या महाधान को विकसित किया है, क्योंकि इसको महाधान भी हम लोग कहते हैं, तो ये महाधान विकसित करने वाले जो साइंटिस्ट हैं उनका नाम है इंगो पोट्रिकस, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की हम बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा है pillow is related with. Pillow एक प्रकार की व्याधि है, है ना, और ये व्याधि किस प्रकार की फसल से संबंधित है दोस्तों? पहली बात तो ये कि जो पिलो डिसऑर्डर है ये एबायोटिक फैक्टर के द्वारा होता है, आपको शायद पता होगा, अगर पता नहीं है तो मैं यहाँ पर लिख देता हूं। फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर जो होता है, फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर यानी कि दैहिक विकार की हम बात करें तो ये जो दैहिक विकार होते हैं ये किसी सूक्ष्म जीव की वजह से नहीं होते। जो बीमारियां सूक्ष्म जीव की वजह से होती है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से जो डिसीज होती है वो बायोटिक फैक्टर की वजह से होती है। लेकिन जो एबायोटिक फैक्टर होते हैं उसमें टेम्परेचर भी आ सकता है, मॉइस्चर यानी कि नमी भी आ सकती है। तो यहाँ पर एबायोटिक फैक्टर जो होते हैं उनके द्वारा जो समस्याएं उत्पन्न होती है उनको हम लोग दैहिक विकार या फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर कहते हैं। और यहाँ पर पिल्लो जो डिसऑर्डर है ये कुकर बिट्स, कुकर बिट्स यानी कि जो कद्दू वर्गीय सब्जियां हैं, गार्ड फैमिली की हम बात करें तो उनका डिसऑर्डर है। और उसमें भी स्पेशली ये पंपकिन यानी कि कद्दू जिसको सीताफल भी कहा जाता है उसके संबंधित ये बीमारी होती है। तो आपको ध्यान रखना कि पिलो डिसऑर्डर जो होता है वो कुकुम्बर यानी कि जो कुकर बीट्स होती है उनकी प्रॉब्लम है, और उसके अंदर भी किसकी है तो ये पंपकिन यानी कि कद्दू की समस्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और यहाँ पर आप लोगों को मैं एक विशेष जो है सलाह भी देना चाहता हूँ कि यदि आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और हम जब वहाँ पर क्वेश्चन पढ़ते हैं एग्ज़ाम के अंदर तो कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन एक बार में समझ में नहीं आता, लैंग्वेज की वजह से हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आप कोशिश कीजिए कि जब भी हम क्वेश्चन पढ़ें हिंदी में यदि गड़बड़ी लगती है तो हम लोग इंग्लिश वाला वर्जन हमारे को पढ़ना चाहिए। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, question number ten, the smallest unit of the soil classification. मृदा के वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? देखिए सोइल साइंस के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, सोइल का जो क्लासिफिकेशन है, मृदा का जो वर्गीकरण है, उसमें आपको दो बातें विशेष तौर पर ध्यान रखना है कि एक सबसे बड़ी जो यूनिट है उसकी लार्जेस्ट वो क्या है, और स्मॉलेस्ट सबसे छोटी जो यूनिट होती है वो क्या होती है। सबसे बड़ी इकाई की हम बात करें तो ऑर्डर को सबसे लार्जेस्ट यूनिट कहा गया है। सबसे बड़ी इकाई की हम बात करते हैं तो जो गण होता है वो सबसे बड़ी इकाई है। जैसे कि मृदा के अंदर कितने अलग अलग गण बताए गए हैं तो लगभग बारह जो गण हैं वो बताए गए हैं। तो सोइल ऑर्डर की जो संख्या होती है वो बारह होती है, और सोइल ऑर्डर जो होता है गण वो सबसे बड़ी इकाई होती है। यहाँ पूछा गया सबसे छोटी इकाई, तो दोस्तों सीरीज या जो श्रेणी होती है, सीरीज या जो श्रेणी होती है वो सोइल के क्लासिफिकेशन की सबसे छोटी इकाई होती है, ये आपको ध्यान देना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें दोस्तों, अगला हमारा क्वेश्चन है whiptail in cauliflower is due to deficiency of, यानी कि जो फूल गोभी होती है उसमें विपटेल नाम का जो दैहिक विकार है वो कौन से पोषक तत्व की कमी से होता है। देखिए ये भी पोषक तत्व की कमी से होने वाला विकार है, यानी कि एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, एबायोटिक फैक्टर की वजह से हो रहा है। और यहाँ पर हालांकि क्वेश्चन बड़ा बेसिक है ये कि मोलिब्डेनम की कमी की वजह से फूल गोभी के अंदर जो है वो विपटेल नाम की समस्या हो जाती है। और साथियों एग्रीकल्चर की शायद ही ऐसी कोई एग्जाम हो जिसके अंदर जो कोल क्रॉप होती है, गोभी वर्गीय से जो सब्जियां हैं, उनके डिसऑर्डर के ऊपर क्वेश्चन नहीं आए, या जो टोमेटो और जो पोटैटो है उनके जो डिसऑर्डर है उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आए। तो जो भी लोग एग्रीकल्चर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, यदि आप चाहते हैं कि आपकी तैयारी बहुत बढ़िया हो, बहुत अच्छे लेवल की तैयारी हो, तो फूल गोभी, टमाटर और आलू, कॉलीफ्लावर, टोमेटो और पोटैटो, इनके जो डिसऑर्डर हैं और इनकी जो डिसीज़ है, आप उसके ऊपर विशेष ध्यान दीजिए, बहुत अच्छे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे और अब बारी है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। बारहवां क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, ये भी कॉलीफ्लावर के डिसऑर्डर का एक क्वेश्चन है। ब्राउनिंग इन कॉलीफ्लावर, यानी कि फूल गोभी में भूरापन जो होता है वो किसकी कमी से होता है। और दोस्तों ये भी एक बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बोरान की कमी से ब्राउनिंग की समस्या होती है। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि व्हिपटेल और ब्राउनिंग, इसके अलावा कॉलीफ्लावर में बटनिंग की भी समस्या होती है, ब्लाइंडनेस की भी समस्या होती है, रिसीनेस की भी समस्या होती है। तो आपको यहाँ पर एक साथ में पांच डिसऑर्डर की बात कर रहा हूँ कि whiptail, browning, buttoning, blindness, raciness, fuzziness, ये जो समस्या है ये सब कॉलीफ्लावर की है। तो कॉलीफ्लावर की समस्याओं के ऊपर आपको विशेष ध्यान देना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है family of Phalaris minor. Phalaris minor यानी कि गेहूं सा, गेहूं का मामा, गिल्ली डंडा, केनेरी घास भी हम कहते हैं इसको। तो जो केनेरी घास है, गेहूं सा है, गेहूं का मामा है, वो कौन से परिवार को बिलोंग करता है? दोस्तों क्वेश्चन बड़ा बेसिक है। गेहूं सा यानी गेहूं के जैसा, हूबहू गेहूं के जैसा, नाम ही है ना गेहूं, गेहूं सा। तो गेहूं का परिवार यदि ग्रेमिनी है तो गेहूं सा का परिवार भी जो है वो क्या होगा, ग्रेमिनी होगा। पत्तियों की संरचना के आधार पर देखा जाए तो गेहूं और गेहूं सा के अंदर कोई भी खास अंतर हमें सामान्यतः दिखाई नहीं देता और दोनों एक समान दिखाई देते, इसलिए इसको गेहूं सा कहा गया है। और परीक्षा में कई बार क्वेश्चन आता है कि गेहूं का जो टेस्ट वेट है, टेस्ट वेट यानी कि परीक्षण भार, टेस्ट वेट वो 42 ग्राम है, 42 ग्राम है। तो गेहूं सा का टेस्ट वेट यानी कि परीक्षण भार कितना होगा? अब यहाँ पर बहुत सारे छात्र किस प्रकार से कंफ्यूज होते हैं, वो ये समझते हैं कि गेहूं सा यानी बिल्कुल गेहूं के जैसा, कोई आ, इनके दिखावट में, इनकी संरचना में कोई अंतर तो है नहीं, तो लोग समझते हैं कि जितना टेस्ट वेट गेहूं का होता है उतना ही शायद गेहूं सा का भी होता होगा, तो वो लोग गेहूं और गेहूं सा को समान मान लेते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, गेहूं और गेहूं सा के पौधे के अंदर पत्तियों की संरचना में कोई डिफरेंस नहीं होता, लेकिन इनके बीज में तो बहुत अंतर होता है। तो गेहूं सा का जो बीज होता है उसका जो टेस्ट वेट है वो खाली दो ग्राम होता है, कितना? मात्र दो ग्राम। तो यहाँ पर बीज के अंदर तो बहुत सारा वेरिएशन है। गेहूं के बीजों का टेस्ट वेट बयालीस ग्राम होता है, एक हज़ार दानों का वजन की हम बात करें, है ना, और गेहूं का मात्र दो ग्राम होता है। तो फिर सिमिलरिटी कहाँ है, समानता कहाँ है? इनकी पत्तियों में पौधा जब खेत के अंदर गेहूं के साथ में खड़ा होता है तब उनमें विभेद करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, ये मुख्य अंतर होता है। चलिए आगे हम बात करें, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े और अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। ये क्वेश्चन क्या कहता है, how many seeds are taken for test weight. देखिए अभी हमने बात की है कि परीक्षण भार जो होता है, टेस्ट वेट की हम बात करें तो कितने बीज लिए जाते हैं, क्योंकि अभी हम इस पर डिस्कस कर चुके हैं तो बहुत मुश्किल नहीं होना चाहिए। हजार बीज जो होते हैं, weight of the thousand seed, वो यहाँ पर लिए जाते हैं और हजार बीज का जो वजन होता है वो टेस्ट वेट कहलाता है। ठीक है बंधु, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़े। अगला क्वेश्चन है, how many seeds are taken for seed index. Seed index साथियों, सीड इंडेक्स यानी कि बीज सूचकांक, इसके लिए कितने बीज लिए जाते हैं। यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूं, अगर फसल के बीज छोटे हैं, है ना, स्मॉल साइज के हैं, तो हम हजार बीज लेंगे। लेकिन अगर बीज का आकार बड़ा है, बड़े बीज हैं, फॉर एग्जांपल हम चने की बात करें, मूंगफली के दाने की बात करें, तो जो बड़े बीज वाली जो फसलें हैं इनमें सौ हजार बीज की बजाय हम लोग सौ बीज लेते हैं। तो यहाँ पर सौ बीजों का जो वजन होगा, the weight of the hundred seed, उसको सीड इंडेक्स कहेंगे। तो सीड इंडेक्स बीज सूचकांक में सौ बीज लिए जाते हैं, जबकि टेस्ट वेट परीक्षण भार में एक हज़ार बीज लिए जाते हैं। जो बीज छोटे होते हैं उनकी संख्या एक हज़ार होती है और जो बीज आकार में बड़े होते हैं वहाँ पर सौ बीज लिए जाते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। यूज ऑफ the fluchloralin यानी कि बासालिन, ये एक विडिसाइड यानी कि शाकनाशी है और खरीफ की फसलों में स्पेशली सोयाबीन के ऊपर पल्सेस क्रॉप में बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता था। तो फ्लूक्लोरिन जो है वो किस प्रकार का विडिसाइड है या इसका इस्तेमाल कब किया जाता है? फसलों में फ्लूक्लोरेलिन या बासालिन का प्रयोग कब किया जाता है? After germination. देखिए पहला क्या है, after sowing but before germination यानी कि बुआई के बाद और अंकुरण के पहले। दूसरा है आफ्टर जर्मिनेशन यानी कि अंकुरण के पश्चात, बिफोर सोइंग यानी कि बुआई या रोपाई के पहले और कोई नहीं। साथियों बासालिन या फ्लूक्लोरिन की हम बात करें तो ये पीपीआई प्री प्लांट इनकारपोरेशन या खेत में फसल लगाने के पहले इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो हम बोलेंगे बिफोर सोइंग या प्री सोइंग या बुवाई के पहले इसका इस्तेमाल किया जाता है और बहुत अच्छा क्वेश्चन जो है वो इसके ऊपर बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़े। अगला क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, उसकी हम बात करें, क्वेश्चन दोस्तों, which type of crop is mainly include in crop rotation. फसल चक्र, क्रॉप रोटेशन यानी कि फसल चक्र, और इसमें किस प्रकार की फसलों को मुख्यतः शामिल किया जाता है। बड़ा बेसिक क्वेश्चन है। क्रॉप रोटेशन हम लोग क्यों करते हैं? For maintain the soil fertility, मृदा की उर्वरता को बनाए रखने के लिए फसल चक्र को अपनाया जाता है। और मृदा की उर्वरता बनाए रखने के लिए फसल चक्र के अंदर पल्सेस यानी कि दलहनी फसलों को शामिल किया जाता है। तो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा लेग्यूम क्रॉप या दलहनी फसलें, चूंकि इनमें नाइट्रोजन फिक्सेशन की कैपेसिटी होती है, नत्रजन को स्थिरीकरण करने की क्षमता होती है, चूंकि इनकी रूट जो होती है उसमें राइजोबियम बैक्टीरिया पाया जाता है। इनकी जड़ों में, रूट्स में जो नोड्यूल्स होती है, गठाने होती है, उसमें राइजोबियम बैक्टीरिया पाया जाता है। तो हम बोलेंगे कि फसल चक्र में लेग्यूम या जो दलहनी फसलें होती है उनको शामिल करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अगले क्वेश्चन पर हम आए। क्या क्वेश्चन है? In which system of crop production soil erosion is not there. फसल उत्पादन की कौन सी पद्धति में मृदा का कटाव नहीं होता? वो किस प्रकार की फसल की पद्धति है जहां पर सॉइल इरोजन नहीं होता? पहला ऑप्शन है सोड कल्चर यानी कि घास की खेती, दूसरा है एपीकल्चर यानी कि मधुमक्खी पालन, हॉर्टिकल्चर की हम बात करें, उद्यान शास्त्र की हम बात करें, मिक्स्ड फार्मिंग की बात करें, मिश्रित खेती की बात करें। देखिए क्वेश्चन दोस्तों, इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ऑप्शन जो है उस हिसाब से नहीं है जिस प्रकार से आना चाहिए। कायदे से यहाँ पर क्या होना चाहिए था कि हम लोग जो खेती करते हैं, कोई सी भी फसल लगाते हैं, मिट्टी के साथ में किसी भी प्रकार की छेड़खानी करते हैं तो वो मिट्टी को लूज यानी कि ढीला करने का काम करती है। और मिट्टी यदि लूज हो जाएगी, ढीली हो जाएगी, तो डेफिनेटली सॉइल इरोजन या मिट्टी का कटाव वहां पर होता है। सोड कल्चर स्पेशली तब किया जाता है जब हमें मिट्टी के कटाव को रोकना होता है। मिट्टी के कटाव को रोकने के लिए घास लगा दी जाती है और घास जो है वो अपने जड़ों के माध्यम से मिट्टी को अच्छे से जकड़ लेती है और मिट्टी के कटाव को रोकती है। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि मिट्टी के कटाव को रोकने के लिए to prevent, to control the soil erosion, sod culture जो वो स्पेशली रिकमेंडेड किया जाता है। तो सोड कल्चर जो है वो मिट्टी के कटाव को बढ़ावा नहीं देता। बाकी जितनी प्रकार की हम फसल लगाते हैं कहीं ना कहीं वो मिट्टी के कटाव को बढ़ावा देती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Phyllody disease caused by, phyllody disease है वो किसके द्वारा होती है और फाइलोडी रोग का कारण क्या है? वायरस या बैक्टीरिया या माइकोप्लाज्मा और फंगस। साथियों फाइलोजी डिसीज है ये सीसेम यानी कि तिल की बीमारी है, सीसेम या तिल में होने वाली बीमारी है। और ये माइकोप्लाज्मा, एमएलओ माइकोप्लाज्मा जिसको फाइटोप्लाज्मा भी कहा जाता है, उसके द्वारा होने वाली बीमारी है। तो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा कि फाइलोडी बीमारी माइकोप्लाज्मा के द्वारा होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर लोग बढ़े। यहाँ पर मेरा प्रयास है कि मैं कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाऊँ, क्योंकि आपका समय भी बड़ा महत्वपूर्ण है और हम चाहते हैं कि समय की बर्बादी कम से कम हो और नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है उनकी प्रैक्टिस हमारे लिए ज़्यादा होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन है, seed treatment of the gram by which bio fertiliser. देखिए सीड ट्रीटमेंट यानी कि बीज उपचार की बात की है और ग्राम चूंकि पल्सेस दलहनी फसल है, चने के अंदर बीज उपचार की हम बात कर रहे हैं और जितनी भी पल्सेस यानी कि जो लेग्यूम क्रॉप होती है, दाल वाली फसलें होती है, उनमें जब सीड ट्रीटमेंट की हम बात करें और उसमें भी बायो फर्टिलाइजर जैव उर्वरक की हम बात करें तो दोस्तों राइजोबियम कल्चर के द्वारा बीज उपचार किया जाता है। जितनी भी दलहनी फसलें हैं सभी में राइजोबियम कल्चर का हम इस्तेमाल करते हैं। और आपको ध्यान रखना है कि इसका जो एक पैकेट आता है राइजोबियम कल्चर का एक पैकेट वो 200 ग्राम का आता है, 200 ग्राम, और एक पैकेट जो होता है वो 10 किलोग्राम बीज के लिए पर्याप्त होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि राइजोबियम कल्चर यदि हम कर रहे हैं तो एक पैकेट 200 ग्राम का आएगा उसका और वो 10 किलोग्राम बीज के लिए पर्याप्त होता है। और वैसे अगर देखा जाए तो 1 किलोग्राम के लिए हमें 20 ग्राम राइजोबियम बैक्टीरिया की आवश्यकता होती है। जैसे आप लोगों ने पढ़ा हो कि अगर हम फंगीसाइड से सीड ट्रीटमेंट करें, किसी कवकनाशी या फफूंदनाशी से अगर बीज का उपचार कर रहे हैं हम लोग, तो वहाँ पर लगभग 2 ग्राम जो दवाई होती है वो 1 किलोग्राम बीज के लिए पर्याप्त होती है। तो वहाँ पर कवकनाशी की हम बात करें, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ आपके लिए ताकि आप इस बात को थोड़ा सा विशेष ध्यान दें कि अगर हम कवकनाशी की बात करें, फंगीसाइड की हम बात करें, फंगीसाइड की बात करें तो वहाँ पर 2 ग्राम लेना है। फंगीसाइड की मात्रा कितनी लेना है, 2 ग्राम। लेकिन अगर राइजोबियम की हम बात करें तो यहाँ पर 20 ग्राम पर केजी सीड के हिसाब से हमें आवश्यकता होती है, यानी कि 10 गुना इसकी रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है।